और मैं खुद को भी वेलकम करना चाहता हूँ वापस इंस्टाग्राम पे, क्योंकि अंदाज़न आई थिंक 20 नवंबर को मैंने लास्ट पोस्ट डाली थी इंस्टाग्राम पे। 20 नवंबर को आज कितने दिन हो गए, शायद एक डेढ़ महीना हो गया कुछ। तो <laughs> एक डेढ़ महीने से ना मैं गायब था, गायब था सिर्फ सोशल मीडिया से, है ना। जो रियल जो दुनिया होती है उसमें मैं बहुत ज़्यादा इंटू हो गया था। और मतलब क्या कहूँ यार, ये जो मेरे लाइफ के जो एक डेढ़ महीना रहा है ना, आई थिंक वो मेरी लाइफ का ना सबसे सबसे अमेजिंग टाइम था। और इसकी शुरुआत कैसे हुई वो सारी चीज़ें मैं तुम सबको बताऊंगा, पर पहले तुम सब आ जाओ online. And I am really happy to you know see all your comments. इतने सारे लोग, Yuvraj Shaktawat hello sir, hi Priyanka, Nehlu आपकी शायरी मिस कर रहे थे। शायरी मैं मैं उसको पोइट्री कहता हूँ, शॉर्ट पोइट्रीज, पर शायरी भी अच्छा है। स्नेहा रॉज, मोहित आर के हेलो भाई, हेलो मोहित, आरजे गोयल, <laughs> पापिया वैद हाय। अरे एक मिनट, कमेंट्स का ऐसे, अच्छा ऐसे भी होता है। <laughs> इंस्टाग्राम ही चेंज हो गया यार डेढ़ महीने में, तो ये क्या क्या हो गया है ये लाइव चैट में अलग अलग। अरे नाना जी भी ऑनलाइन है मेरे, हरे कृष्णा नाना जी। तो हाँ, तो अब आप सब आ चुके हैं ऑनलाइन, तो मैं आप सबको बताना चाहता हूँ कि ये जो एक डेढ़ महीना मैं दूर रहा ना, मतलब सोशल मीडिया से, तो उस एक डेढ़ महीने ने मतलब that was the most happiest time of my life, and it all happened, uh, it all happened because of you know this book, Bhagavad Gita as it is. So Kanha ji ना अपन को पहले से थोड़े बहुत पसंद तो थे ही, है ना, ज़्यादा नहीं मैं उनसे अटैचमेंट था मेरा, लेकिन था पसंद थे। ये हवा कहाँ से आ रही है, हवा किसने बनाई है भाई, तो ना <laughs> इस तरह के क्वेश्चंस ना मुझे हमेशा से आ, लगते थे कि यार इनका जवाब कौन देगा, कहाँ से मिलेंगे इनके आंसर्स। तो ये क्वेश्चंस मन में लेकर, अपने दिल में लेकर मैं ना अपनी ज़िंदगी जी रहा था, म्यूज़िक कर रहा था, मेडिटेशन कर रहा था।
सोचता था मेडिटेशन से कहते हैं ना कि सेल्फ रियलाइज हो जाते हैं, या मतलब आपकी थर्ड आई खुल जाती है, चक्र ओपन हो जाता है, ऐसा सब। तो मुझे ये उम्मीद थी कि यार ऐसे क्या पता, मतलब I was always you know exploring कि ह्यूमन बीइंग जो है वो क्या क्या मतलब अचीव कर सकता है, मतलब क्या क्या उसके अंदर पॉसिबिलिटीज़ कितनी है। तो जब मैं स्पिरिचुअलिटी के बारे में सुनता था, देखता था, वीडियोस पढ़ता था, तो मुझे ना हमेशा इसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आता था। लेकिन कभी ना उन सब क्वेश्चंस के जो हमेशा से दिल में बसे हुए थे ना, उनके आंसर्स नहीं मिलते थे। तो वो मुझे मिलने शुरू हुए जब मैंने भगवत गीता एज इट इज़ पढ़ना स्टार्ट किया। पहले मुझे लगता था कि ये ना मतलब रिलीजन पर बेस्ड है मतलब, लेकिन असल में after reading this I got to know that this is pure science, like this is actually science. तो ये जो मेरा जो टाइम था ना एक डेढ़ महीने का, जिसमें मैं सोशल मीडिया पे नहीं था, वहाँ मैं इस सेल्फ रियलाइजेशन के प्रोसेस को, इस कृष्णा कॉन्शियसनेस के प्रोसेस को एंजॉय कर रहा था। तो मैं चैंटिंग करता था, मैं टेंपल विजिट कर रहा था, मैं भगवत गीता एज इट इज़ पढ़ रहा था। श्रीला प्रभुपाद जी हैं जो कि जिन्होंने भगवत गीता का ट्रांसलेशन किया है, तो उनके लेक्चर सुन रहा था। तो मुझे ना इन चीज़ों में हमेशा से इंटरेस्ट था, हमेशा से। मैंने शायद कभी तुमको बताया नहीं होगा, लेकिन बस यही था कि कभी आंसर्स मिले नहीं, और अब जब मिले तो मुझे ना उन आंसर से प्यार हो गया, उस प्रोसेस से प्यार हो गया जिस प्रोसेस ने मुझे आंसर्स दिए। तो इस तरह से अपने जो एक डेढ़ महीने हैं ना, बहुत ही अमेजिंग बीते हैं। एंड आज मुझे लगा कि मैं अपना एक्सपीरियंस तुम सबके साथ में शेयर करूं, इसलिए मैं आज लाइव आया। तो ऐसी बात है जी। <laughs> अब तुम सब बताओ, तुम सब कैसे हो? राजे राजेश शर्मा हेलो कह रहे हैं, केशव बोनली can you add a Sanjana, धार्मिक कह रहे हैं निजू हाय, <laughs> कपकेक मोहित कह रहे हैं wow, Shubham Daiya Rishabh hello, Priya Mishra hello after so long, हाँ कॉल मी माय नेम। <laughs> तो जय श्री कृष्णा ड्रामा क्वीन कह रही हैं। तो बेसिकली दिस यूं मेरा जो ये जो एक डेढ़ महीना था ना जब मैं सोशल मीडिया से दूर था, तो ये कुछ इस तरह गुजरा था। तो इशी कह रहे हम बढ़िया बढ़िया, कृष्णा से जाके कहना। <laughs> अरे इसी बीच ना, इसी बीच मैंने कुछ सॉन्ग्स भी बनाए, मैंने कान्हा जी के ऊपर भी कुछ सॉन्ग्स बनाए, तो तुम सुनना चाहोगे ये जो नए सॉन्ग्स मैंने बनाए हैं कुछ? When is your song coming? Soon soon. Nikita है, द विवेक्स कह रहे हैं भैया प्लीज। रोहित वर्मा कह रहे हैं hello hello. Kashyap tell them the relevance for them also. Nandini कह रही है रेलेवेंस क्या है? हम्म, तो रेलेवेंस क्या है Bhagavad Gita as it is पढ़ने का, या रेलेवेंस जो मुझे जो लगा ना कि you know यू हम सब ना, मुझे ऐसा लगता था कि वी एक्चुअली हम सब अपना काम करते हैं ना, खाते हैं, पीते हैं, सो जाते हैं, फिर काम पे निकल जाते हैं। इस तरह की चीज़ें जो नॉर्मल रूटीन की होती है ना, वो हमेशा करते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं ना हम सब अंदर ही अंदर ना वो हैप्पीनेस तलाशते हैं, वो खुशी तलाशते हैं। वो हैप्पीनेस कई लोगों को शायद मनी में मिलती है, कई लोगों को फेम में मिलती है, कई लोगों को अपने वर्क में मिलती है, कई लोगों को गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बनाने से मिलती है, कई लोगों को फैमिली में मिलती है। लेकिन हमेशा ना जो चलना होता है, जो जर्नी होती है, वो उस हैप्पीनेस को ढूंढने की तरफ ही होती है। तो मैं भी ऐसे ही करता था, मुझे जहाँ हैप्पीनेस मिलती ना कि मुझे लग रहा था कि यार यहाँ पे हैप्पीनेस बहुत ज़्यादा है, भर के है भाई, उस तरफ चल चलो। So I was always attracted towards you know that happiness. तो वो हैप्पीनेस मुझे कभी लगता कि शायद म्यूज़िक में मिलेगी, वो हैप्पीनेस कभी मुझे लगता कि शायद मेडिटेशन में मिलेगी, लेकिन उस हैप्पीनेस की पीक जो है वो मुझे तब मिली जब मैंने you know Bhagavad Gita as it is पढ़ना स्टार्ट किया। एंड देन जो जो भी डाउट्स थे आज तक पूरी लाइफ के, वो सारे क्लियर होते गए। And I I actually you know attain that happiness, that that happiness that I was always searching for. तो you know the लोग कहते हैं कि यार तुम्हारी लाइफ का मीनिंग क्या है, what is the meaning behind all this creation, all this world, all your life. तो वो मीनिंग ना समझ में आया मुझे। तो इसलिए आई वुड रियली सजेस्ट कि अगर you know आप सब आप सब अगर भगवत गीता एज इट इज़ पढ़ना चाहें तो you can D M me, और मैं जो भगवत गीता एज इट इज़ मैं पढ़ रहा हूँ तो वैसे मैं आपको भिजवा सकता हूँ भगवत गीता एज इट इज़ जो बुक्स है, और वो सारी बुक्स आप भी पढ़ सकते हैं और अपनी लाइफ में बहुत ही अमेजिंग चेंज ला सकते हैं। I think this would add you know the happiness and the meaning to your life. तो जिस जिसको भी भगवत गीता पढ़नी हो वो मुझे डीएम कर सकता है अपने एड्रेस के साथ में। मैं कॉस्टिंग बता दूंगा जो जो भी है उसकी, and I would personally send each one of you a hand written note along with it, तुम्हारे नाम के साथ में और खुद का खुद का साइन करके, और I I can send you that. तो जिस जिसको भी ऐसे चाहिए हो वो मुझे डीएम कर सकता है, ठीक है। और किसी ने पूछा मुझसे कि तुलसी माला क्यों पहनी है, तो है ना ये यूँ मान लो कान्हा जी के जो भक्त होते हैं ना, जिनको वैष्णव कहते हैं, तो आ, वो वो ऐसे माला पहनते हैं, और उन जब वो माला पहनते हैं ना तो वो कुछ आ, मतलब बेसिकली तुलसी रिप्रेजेंट्स कान्हा जी की बहुत, मतलब कान्हा जी से रिलेटेड हर चीज़ में ना तुलसी माता आती ही आती हैं। तो ये तुलसी की माला है और इसको पहनने के बाद में you have to follow a certain रूल्स एंड रेगुलेशंस की कुछ चीज़ें हैं जो आप अवॉइड करते हो ताकि आप और स्पिरिचुअली एनहांस हो, आपकी हैप्पीनेस और ज़्यादा एनहांस हो लाइफ में। तो इसलिए मैंने ये माला आज से एक डेढ़ महीने पहले, दो महीने पहनना पहले पहनना शुरू की थी। दिव्या संजना यादव कह रही हैं उन्होंने भी पहनी है, क्या बात है। स्वीट गर्ल कह रही है हाँ। के जे एम सुहू कह रहे हैं हेलो। <laughs> डैम कपकेक मोहित, अरे हाँ। तो मैं क्या कह रहा था, मैंने ना इन दिनों इस बीच में ना कुछ सॉन्ग्स बनाए हैं कान्हा जी के ऊपर, तो अगर तुम सब चाहो तो मैं तुम सबको सुना सकता हूँ। तो किस किस को सुनना है? मुझे कौन सा इमोजाई भेजोगे? मुझे भेजोगे तुम हार्ट्स, ठीक है। जिस जिसको भी आ, वो सुनना है ना, ये जो दो नए सॉन्ग्स बनाए हैं मैंने, वैसे मैंने सात आठ बनाए थे लेकिन उसमें से मैं दो सुना सकता हूँ अभी। तो अगर आप सबको सुनने हैं तो मुझे हार्ट्स भेजिए बहुत सारे comment में। अगर बहुत सारे हार्ट्स आएंगे तो मैं ज़रूर सुनाऊंगा। हम्म, हम्म, हम्म। आपकी स्माइल बहुत अच्छी है, <laughs> thank you. तो हार्ट्स आ रहे हैं मुझे, कपकेक मोहित ने बहुत सारे हार्ट्स भेजे मुझे, कश्यप रंजन नंदनी ने बहुत सारे हार्ट्स भेजे, साक्षी ने बहुत सारे हार्ट्स भेजे। तो ओके वेट, मैं अपना गिटार लेकर आता हूँ और फिर मैं आपको सुनाता हूँ। एक minute. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. I'm so happy, so happy to. तो जो फर्स्ट सॉन्ग जो मैंने बनाया था, इसको बने हुए I think शायद एक महीना हुआ है। और तो हुआ क्या था कि जब मैंने भगवद गीता एज it is पढ़ना चालू किया ना, तो मुझे ना बहुत सारी चीज़ें पता चली कान्हा जी के बारे में। तो तो हुआ क्या कि कान्हा जी के बारे में जनरली हम सब कुछ ना कुछ चीज़ें जानते हैं, जैसे वो माखन चुराते थे, है ना, और मटकी फोड़ देते थे, नटखट थे, शरारतें करते थे। पर भगवद गीता एज it is पढ़ने के बाद में ना मुझे और चीज़ें पता चली कि कान्हा जी असल में क्या हैं और क्या हमें पता होता है उनके बारे में जनरली। तो एक कॉन्ट्रास्ट है ये सॉन्ग कि पहले क्या पता था और अब क्या पता चला कान्हा जी के बारे में। तो इस सॉन्ग का नाम है सब कृष्णा ने किया है। I think एक अनट्यून्ड स्ट्रिंग।
अरे यार गिटार तो बहुत ही ज़्यादा अनट्यून्ड है, मतलब एकदम ही बेकार हो गया गिटार तो। तो अपन गिटार के बिना गाते हैं, ठीक है। तो वो कैसा है कि हम्म, हम्म, मटकी से माखन की चोरी, थामे सब सांसों की डोरी, गो। आई थिंक इसका थोड़ा सा अपन हाई पिच में गा सकते हैं इसको, क्योंकि ये मैंने लो में गा दिया है। एक मिनट, हाँ ये है इसका असली स्केल जी। तो हम्म, मैया से माखन की चोरी।